नमस्कार मैं हूँ अन्शिता, देन्यूज रडार की यान वृद्धी सीरीज में आप सबका स्वागत है आज बात करेंगे श्रिखंट महादेव के बारे में हिंदू पौराणी कधाओं में पंच कैलाश के बारे में बताया गया है तिब्बत में कैलाश मान जरोवर, उत्राखन में आदी कैलाश और हमाज्शल प्रदेश में श्रिखंट महादेव कैलाश, मनी महेश कैलाश और किंणर कैलाश इन पांच कैलाश को भगवान शिप का पवित्र निवास माना जाता है जहां में रहते हैं और ध्यान करते हैं तुआई आग जानते हैं शुरीखंड महादेव के बारे में कहते हैं कि भस्Ma सुर राक्षषन यहां कठो तबस्या करके भगवान शिप से वरदान मांगा वर्दान ये था कि जिसके सिर पर भी वो अपना हाथ रखे वो भस्म हो जाए मगर एहंकार में भस्मासुर भगवान शिट के ही पीछे पड़ गे मजबूरन भोलिनात को इन पहाड की गुफाओं में छिपना पड़ा राक्षस के डर से माता पार्विती यहां पर रो पड़ी कहते हैं कि उनके आसों से यहां नैल सरोवर का निर्मान हुआ हाला कि बाद में भस्मासुर का बद कर दिया गया लेकिन तभी से ये पहाडी शिखंड महादेव के नाम से जानी चाहती है यहां शिर्भ भगवान की एक शिर्ण अभी है जिसे देखकर लगता है कि हम आस्मान में ही पहुँच गए हो एक और तथा के रुसार जब पांड़वों को 13 साल का बनवास हुआ तो उन्होंने कुछ समय यहां बिताया इसके साक्षे वहां धीम द्वारा बड़े-बड़े पत्तरों को काट कर रखना बताया जाता है उन्होंने यहां एक राक्षज को भी मारा था जो यहां आने वाले भगतों को मार खाता था प्यात्रा के दोरान पार्वती बाग भी रास्ते में आता है यहां रंग भी रंगे फूल है जो और किसी भी स्थान पर नहीं मिलते है तो आज के लिए बस इतना ही इसे तरह की और वीडियोस के लिए देखते रहें देन्यूस रडार